मकान मालिक के बेटे को झूठे दुष्कर्म मामले में फंसाने को लेकर पाँच लाख रुपयों के लिए ब्लैकमेलिंग करने वाले युवक पर पुलिस ने मामला दर्ज किया। आरोपी की तलाश में जुटी पुलिस। दरअसल मामला लसुड़िया थाना क्षेत्र के बापू गांधी नगर इलाके का है। यहाँ रहने वाली एक पीड़ित महिला ने शिकायत दर्ज कराई थी कि उनके घर किराए से रहने वाला शिबू लोहार काफी लंबे समय से किराया नहीं दे रहा था। जब किराए की बात सामने आई तो शिबू ने महिला के बेटे को झूठे केस में फंसाने को लेकर थाने पर शिकायती आवेदन दिया और मामले में समझौता करने के लिए पाँच लाख रुपए की मांग की थी। मामले में शिकायत मिलने के बाद पुलिस ने शिबू के खिलाफ ब्लैकमेलिंग सहित अन्य धाराओं में प्रकरण दर्ज किया है। वहीं आरोपी की तलाश में पुलिस जुटी है। छात्र द्वारा युवती से शादी का झांसा देकर पिछले पाँच सालों से शारीरिक संबंध बनाने के मामले में पुलिस ने दुष्कर्म सहित अन्य धाराओं में प्रकरण दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। दरअसल मामला लसुड़िया थाना क्षेत्र के रविदास नगर का है, जहां रहने वाली एक छात्रा युवती ने थाने पर शिकायत दर्ज कराई कि उसकी समाज में रहने वाले मनीष नामक युवक से एक शादी समारोह में उसकी दोस्ती हुई थी। दोस्ती प्यार में बदल गई और मनीष शादी का कहकर युवती को प्रेम के जाल में फंसाया। कई बार पिछले पाँच सालों में युवती से शारीरिक संबंध बनाए और शादी से इनकार कर दिया। जब युवती को पता चला कि मनीष कहीं और शादी करने वाला है, तत्काल पीड़िता ने थाने पर शिकायत दर्ज कराई। मामले में पुलिस ने दुष्कर्म सहित अन्य धाराओं में प्रकरण दर्ज कर लिया है। वहीं आरोपी मनीष की तलाश में पुलिस जुटी है। पर्व पर अपनी बहन के हॉस्टल पर होली खेलने पहुँचे युवक को बहन की सहेली को रंग लगाना पड़ा महंगा। गुस्साई युवती के दोस्तों ने चाकू से हमला कर किया घायल। मामले में पुलिस ने प्रकरण दर्ज कर तीन आरोपियों को किया गिरफ्तार। दरअसल मामला एमआईजी थाना क्षेत्र में पिंक सिटी कॉलोनी में रहने वाले आनंद अपने एक दोस्त के साथ अपनी बहन के हॉस्टल पर होली पर्व मनाने पहुंचा था। इसी दौरान बहन की सहेली पर रंग लगा दिया, जिस बात को लेकर युवती के दोस्त विनीत, रोहित और अरमान ने आनंद की जमकर पिटाई की और चाकू से हमला कर घायल कर दिया। घटना के बाद घायल अवस्था में आनंद को उपचार के लिए एमवाई अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उसकी हालत काफी गंभीर बताई जा रही है। पुलिस ने घटना की जानकारी के बाद प्रकरण दर्ज कर तीनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए आरोपी अरमान और रोहित का पूर्व में भी आपराधिक रिकॉर्ड है।